Hello and hi to all my beautiful soul. स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल easy life 111 के ऊपर। कैसे हैं आप सब, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आप सभी का कमेंट मैं हमेशा पढ़ती हूँ और आप सबका कमेंट पढ़ के मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। आज की वीडियो बहुत ज़्यादा खास होने वाली है। इस वीडियो में आप जानने वाले हैं कि अगर आपके घर में बार-बार कोई छोटा बच्चा आ रहा है, किसी भी रूप में, हो सकता है आपका रिलेटिव हो, हो सकता है कि आपके आसपास में ही रहने वाले बच्चे अचानक से आपके घर में बार-बार आने लगे हैं, बार-बार आपसे खाने पीने की चीज़ें मांगते हैं, ज़िद करते हैं, आपके पास रहना पसंद करते हैं। अगर इस तरह का संकेत आपको भी मिल रहा है, आपके साथ भी ये सारी चीज़ें घटित हो रही हैं, तो इसका मतलब क्या है? क्योंकि इत्तेफाक कुछ भी नहीं होता है। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि अचानक से आपके अंदर कोई पावर आ गई है और बच्चे आपके पावर से आने लगे हैं, बिल्कुल नहीं। यूनिवर्स की तरफ से बहुत बड़ा संकेत है। अगर आप इस टॉपिक में इंटरेस्टेड हैं तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा ज़रूर, बिना स्किप किए देखिएगा, क्योंकि छोटी सी ये वीडियो होने वाली है। एंड अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लीजिएगा फ्यूचर वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए, ताकि इस चैनल से जुड़ा हुआ हर अपडेट, हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और सबसे पहले हर वीडियो का बेनिफिट्स आप ले पाएँ। तो शुरू करते हैं वीडियो को और जान लेते हैं कि अगर आपके घर में बहुत सारे छोटे बच्चे आने लगे हैं या कोई एक ही बच्चा बार-बार आपके घर आ रहा है, आपसे कुछ मांग रहा है या आपके पास रहना पसंद कर रहा है, आपके सपने में बच्चे आ रहे हैं, तो इसका मीनिंग क्या है? यूनिवर्स किस चीज़ का संकेत दे रहे हैं? ऐसे कौन सी चीज़ें हैं जो हिडन हैं, आपके लिए जानना बेहद ज़रूरी है। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि बच्चे भगवान का स्वरूप होते हैं। अगर 5 साल से नीचे के बच्चे आ रहे हैं तब तो बहुत बड़ा संकेत है यूनिवर्स की तरफ से। आप कोई भी कार्य करने वाले हैं या किसी कार्य को करने के लिए सोच रहे हैं बहुत टाइम से, कर नहीं पा रहे हैं, आपको वो कार्य इंस्टेंट करने की ज़रूरत है, क्योंकि ये संकेत है कि आप उस कार्य में सफल होने वाले हैं। अगर छोटे बच्चे आपके पास बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, आपके पास आके खुश हो रहे हैं, आपसे कुछ मांग रहे हैं, आपके पास आके कुछ ना कुछ खा रहे हैं, ये बहुत बहुत बड़ा और बहुत पॉजिटिव संकेत है। बहुत ज़्यादा खुश होने की ज़रूरत है। अगर आप सपने में भी बच्चों को देख रहे हैं तो भी ये बहुत पॉजिटिव साइन है। यूनिवर्स की तरफ से आपके लिए यही मैसेज है कि इस समय आप जो भी करना चाहते हैं उसके बारे में सिर्फ सोचिए मत, बल्कि कीजिए, आपको सफलता ज़रूर मिलेगी। चाहे आपकी लाइफ में रिलेशनशिप कितने भी नेगेटिव हो गए थे, सभी लोग आपसे दूर हो गए थे, हर रिश्ते में आर्ग्यूमेंट हो रहा था, सारे रिश्ते आपके सही होने वाले हैं।
अगर आपकी लाइफ में पैसों की कमी थी तो आपकी लाइफ में मनी का फ्लो बढ़ने वाला है। किसी न किसी ज़रिए आपके पास पैसे आने स्टार्ट हो जाएंगे। आपके मनी का फ्लो धीरे-धीरे इतना बढ़ जाएगा कि आप खुद को स्टेबल फील करना शुरू कर देंगे। इसके अलावा अगर आपके हेल्थ में बहुत टाइम से कोई प्रॉब्लम थी, कोई बीमारी थी, ठीक नहीं हो रही थी, तो उसमें भी आपको इम्प्रूवमेंट दिखेगा। आपकी हेल्थ सही होने वाली है। लंबे समय से चलने वाली बीमारी भी ठीक होने वाली है अगर यूनिवर्स आपको दे रहे हैं छोटे बच्चों के ज़रिए ये संकेत। इसके अलावा आपके पैसे कहीं फंसे हुए थे या आप किसी तरह के कोर्ट केस में फंसे हुए थे, अगर आप घर लेना चाह रहे थे, ज़मीन लेना चाह रहे थे, मतलब जितनी भी चीज़ें हैं ना जिसे आप करने की सोच रहे थे उसे करने की ज़रूरत है। अब वो सारी इच्छाएं यूनिवर्स खुद पूरी करेंगे, इसलिए आपको इस तरह का संकेत मिल रहा है। और जब भी आपके घर पर बच्चे आएँ तो उन्हें बिना कुछ खिलाए ना जाने दें, क्योंकि वो बच्चे आपके घर में एक एंजल के रूप में आए हैं, परमात्मा खुद चलकर आ रहे हैं आपको ये पॉजिटिव साइन देने के लिए। तो आप इसे इग्नोर तो बिल्कुल मत कीजिएगा और अगर बच्चे आते हैं तो परेशान भी मत होइएगा, बल्कि उसी टाइम यूनिवर्स को थैंक यू बोलिएगा कि आपके घर में ये बच्चे आ रहे हैं पॉजिटिव एनर्जी के साथ। आई होप कि ये छोटी सी वीडियो आपको पसंद आए, हेल्पफुल लगे। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि सबके पास सही जानकारी पहुंचे और सभी लोग अपने जीवन में आगे बढ़ पाएँ। इस तरह के वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लीजिए और अपने बैड कर्मा को रिलीज़ करने के लिए चिड़ियों को दाना या रोटी दिया करें, पानी दिया करें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक मुझसे पर्सनली कनेक्ट होने के लिए मेरी इंस्टाग्राम आईडी है skywing222, वहाँ फॉलो ज़रूर से कर लीजिएगा। God bless you and thanks for watching. Radhe Radhe.